तो भारत इतनी तेजी के साथ डिफेंस इंडस्ट्री में अपने कदम को आगे बढ़ाएगा, इसे किसी देश ने सोचा भी नहीं था। और भारत के इस नए कदम से चीन, रूस और जर्मनी के भी होश ठिकाने लग गए हैं। और जो खबर इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, उसे सुनकर आपको भी अपनी अपने आप पर गर्व महसूस होगा, क्योंकि एक तरफ जहां चीन और जर्मनी जैसे डेवलप्ड देश आपस में मिलकर भारत के अर्जुन टैंक्स में इस्तेमाल होने वाले इंजन की सप्लाई बंद कर देते हैं, वहीं अब भारत की DRDO ने अपने कमाल को दिखाना शुरू कर दिया है। और हाल ही में एक खबर सामने निकलकर आई कि भारत ने यह डिसीजन ले लिया है कि अभी तक जो दूसरे देशों से फाइटर जेट खरीदे जाते थे, अब उनको नहीं खरीदा जाएगा। और भारत की DRDO अब एडवांस्ड टेक्नोलॉजी से लेस पांचवीं पीढ़ी के फाइटर जेट को बना रही है, जहां इस खबर के फैलते ही चीन, जर्मनी और रूस की टेंशन पहले से दोगुनी हो चुकी है, क्योंकि भारत 5th जनरेशन के फाइटर जेट बनाने में जुट चुका है, जिससे इन देशों को यह बात मालूम हो चुकी है कि भारत एयर डिफेंस के मामले में भी नई मजबूती यहां हासिल कर रहा है। पूरी अपडेट क्या है इस वीडियो में समझते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले भारत एयर डिफेंस के मामले में अपने कदम को आगे बढ़ा रहा है। देखिए, हाल ही में एक खबर निकलकर आई कि भारत की DRDO ने इंजीनियस टेक्नोलॉजी पर बेस्ट अब पांचवीं पीढ़ी के फाइटर जेट को बनाना शुरू कर दिया है। और जो फाइटर जेट भारत में इंजीनियस टेक्नोलॉजी पर बनाया जा रहा है, उसकी स्पीड सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल से भी ज्यादा रहने वाली है। यानी कि जिस तरह से भारत ने मिसाइल के प्रोडक्शन में महारत हासिल कर लिया है और सुपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइल को भारत में पूरी तरह से बनाया जा रहा है, अब उसी तरह सुपरसोनिक स्पीड वाले फाइटर जेट को भी भारत पूरी तरह से इंजीनियस तौर पर डेवलप करना चाहता है। वैसे देखा जाए तो भारत में 5th जनरेशन के फाइटर जेट को इंजीनियस तौर पर बनाने का प्रोजेक्ट पिछले साल ही डिसाइड किया गया था, लेकिन अभी तक इसकी शुरुआत नहीं की गई थी। लेकिन अब वह समय आ गया है जब लंबे समय से पेंडिंग में पड़े 5th जनरेशन के फाइटर जेट बनाने के प्रोजेक्ट पर भारत की DRDO यानी कि defence research and development organisation काम करने जा रही है। और आपको बता दें कि भारत में जो 5th जनरेशन का फाइटर जेट बनाया जा रहा है, उसका नाम एमसीए यानी कि एडवांस्ड मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट रखा गया है, जो कि IndianAirForce की फ्यूचर रिक्वायरमेंट को देखते हुए इंजीनियस डिजाइन और डेवलप किया जा रहा है। और लेटेस्ट रिपोर्ट की माने तो इसकी सबसे खास बात यह है कि इसे इस तरह से डेवलप किया जा रहा है जिससे यह सुपरसोनिक क्रूज स्पीड को आसानी से एक्वायर कर ले और स्विंग रोल की कैपेसिटी को दूसरे फाइटर जेट की अपेक्षा बढ़ाया जा रहा है, जहां इस प्रोजेक्ट की शुरुआत में पंद्रह हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है, जिससे पांचवीं पीढ़ी के फाइटर जेट को पूरी तरह से स्वदेशी तौर पर बनाया जा सके।
और अगर आपने पिछले कुछ दिनों की खबरों पर नोटिस किया होगा तो इसके अलावा भी कई सारे डिफेंस इक्विपमेंट का पूरी तरह से स्वदेशी तौर पर डेवलपमेंट भारत के DRDO और कल्याणी ग्रुप के द्वारा किया गया है, जिसमें यूज होने वाले सभी मशीनरी और इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट भारत में खुद मैन्युफैक्चर किए गए हैं, जो कि भारत की आत्मनिर्भरता के आगे बढ़ने का एक बहुत बड़ा उदाहरण है। और जैसे जैसे भारत डिफेंस सेक्टर में सेल्फ डिपेंडेंट होता जा रहा है, वैसे वैसे चीन, जर्मनी और रूस की चिंता बढ़ती जा रही है, क्योंकि देखा जाए तो भारत अभी तक ज्यादा से ज्यादा डिफेंस इक्विपमेंट फ्रांस, रूस और जर्मनी से खरीदता था। और भारत के अलावा भी जो ज्यादातर अफ्रीका, यूरोप और मिडिल ईस्ट के देश है, वह डिफेंस के मामले में जर्मनी और रूस पर ही डिपेंडेंट है। यहां तक कि देखा जाए तो पश्चिम एशिया भी रूस पर काफी हद तक डिफेंस के लिए डिपेंडेंट है, लेकिन भारत की कंपनियां डिफेंस सेक्टर में आगे बढ़ रही नहीं है, तो अफ्रीका के कुछ देश और सऊदी अरब भारत से डिफेंस इक्विपमेंट खरीदना चाहते हैं। और इसके अलावा आर्मेनिया, जो कि पश्चिम एशिया का देश है, वह तो पूरी तरह से भारत की ओर मुड़ चुका है। और आर्मेनिया ने हाल ही में भारत से 84 की संख्या में एटीजीएस खरीदने का ऑर्डर दिया है। आर्मेनिया भारत से एटीजीएस यानी कि advanced towed artillery gun system खरीद रहा है, जिसके लिए भारत और आर्मेनिया के बीच एक मिलियन डॉलर की डील फाइनल की गई है, जो कि भारत के उभरते डिफेंस इंडस्ट्री के लिए मील का पत्थर साबित होने वाला है। Advanced towed artillery gun system की बात करें तो यह एडवांस लेवल की टोप है, जिसे भारत ने खुद स्वदेशी तौर पर डेवलप किया गया है, जिससे लगभग 48 किलोमीटर की रेंज में किसी भी टारगेट को निशाना बनाया जा सकता है। और भारत ने जो यह गन सिस्टम बनाया है, इतनी रेंज वाला गन सिस्टम अभी तक बड़े बड़े देश नहीं लप कर पाए हैं। और उसी तरह भारत अब फिफ्थ जनरेशन वाले फाइटर जेट को डेवलप करके एयर डिफेंस के मामले में भी अपना दबदबा बनाने जा रहा है। आपको बता दें कि इस समय भारत के पास ऑलरेडी 36 राफेल फाइटर जेट मौजूद है, जिसे भारत ने फ्रांस से खरीदे हैं, और इसके अलावा भारत ने 26 और राफेल फाइटर जेट खरीदने का डिसीजन लिया था। लेकिन भारत जो फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट डेवलप कर रहा है, इसके कंपैरिजन में फ्रांस से खरीदे गए राफेल कुछ भी नहीं है। यहां तक कि अमेरिका के पास भी जो एडवांस और लेटेस्ट फाइटर जेट मौजूद है, उससे भी कहीं ज्यादा भारत के फिफ्थ जनरेशन वाले फाइटर जेट की स्पीड होने वाली है, जिससे फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट डेवलप होने के बाद यह भी हो सकता है कि भारत ने जो 26 और राफेल फ्रांस से खरीदन का डिसीजन लिया है, उसे भी ना खरीदा जाए। और देखा जाए तो इस समय भारत के पास राफेल को लेकर कुल लगभग 1700 एयरक्राफ्ट मौजूद हैं, जिसमें से 9 कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हैं। लेकिन इसमें समस्या इस बात की है कि ज्यादातर एयरक्राफ्ट विदेश से ही खरीदे गए हैं। बहुत कम ही संख्या में ऐसे एयरक्राफ्ट है जो कि भारत में खुद डेवलप किए गए हैं।
अगर बात करें तो इस समय केवल रशिया, चीन और अमेरिका जैसे चुनिंदा देशों के पास ही फिफ्थ जनरेशन वाले फाइटर जेट हैं, लेकिन भारत जो फिफ्थ जनरेशन वाला फाइटर जेट डेवलप कर रहा है उसकी कैपेबिलिटी इन देशों में मौजूद फाइटर जेट की अपेक्षा कहीं ज्यादा है। वैसे तो फिफ्थ जनरेशन वाले फाइटर जेट बनाने की मंजूरी DRDO को मिल चुकी है, लेकिन DRDO इसे अकेले नहीं बनाने वाला, बल्कि इसे भारत की दिग्गज प्राइवेट कंपनियों के सहयोग से डेवलप किया जाएगा, जिसमें aeronautical development agency, Hindustan aeronaut limited के अलावा भी कुछ प्राइवेट कंपनियां शामिल रहने वाली हैं। इसके अलावा यह भी जानना जरूरी है कि इसे दो फेज में डेवलप किया जाएगा। अगर पहले फेज की बात करें तो इसमें 40 की संख्या में M C A M K fighter jets को अमेरिकन इंजन जी फोर फोर्टीन की सहायता से डेवलप किया जाएगा और दूसरे फेज की बात करें तो इसमें शुरुआत में 150 और एडवांस फाइटर जेट डेवलप किए जाएंगे, जिसमें भारत में बनाए गए हाई थ्रस्टर वाले जेट इंजन का उपयोग किया जाएगा। और भारत जो नेक्स्ट जनरेशन वाले जेट इंजन को बनाने वाला है उसे विदेशी कंपनी के साथ मिलकर बनाया जाएगा, जो कि जेट इंजन बनाने में पूरी तरह से माहिर हो। क्योंकि अगर भारत की कंपनियां पूरी तरह से खुद के बलबूते इंजन को मैन्युफैक्चर करती हैं तो उसमें ज्यादा टाइम लग सकता है। बाकी आप लोग अपनी राय कमेंट में बताइए कि भारत फिफ्थ जनरेशन वाले फाइटर जेट को कब तक डेवलप कर पाएगा और भारत की कंपनियां फिफ्थ जनरेशन वाले फाइटर जेट को स्वदेशी तौर पर डेवलप कर रही हैं। उसके लिए वीडियो को एक लाइक करके अपने मित्रों तक शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके। इसी तरह और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेलेक्ट करें।